Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ डाबर लाल तेल के बारे में। मैंने डाबर लाल तेल पे वैसे कई वीडियो बनाई है, तो उस वीडियो में कई सारे कमेंट आते हैं कि मैम डाबर लाल तेल कितने महीने के बच्चे को लगाना चाहिए और डाबर लाल तेल गर्म होता है या ठंडा होता है और डाबर लाल तेल की मालिश बच्चों को हम कब तक कर सकते हैं। तो इन्हीं सारे सवालों का जवाब आज मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ और वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो उसको लाइक ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ कि डाबर लाल तेल गर्म होता है या ठंडा होता है। तो डाबर लाल तेल की जो तासीर होती है वो गर्म होती है, इसलिए ये सर्दियों के मौसम के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। गर्मियों के मौसम में बहुत सारे बच्चों को ये सूट नहीं करता है। सभी बच्चों के साथ ऐसा नहीं होता है कि ना सूट करे, जैसे कि मेरे यहाँ रिज़ा को ये तेल नहीं सूट किया था, छोटी वाली बेटी अज़ा को ये तेल सूट किया था। तो इसी तरह से बहुत सारे बच्चों को गर्मी में डाबर लाल तेल नहीं सूट करता है। तो डाबर लाल तेल की तासीर गर्म होती है, इसलिए सर्दियों में तो आप इसकी मालिश बच्चों को ज़रूर करें। और उसके बाद अब बात करते हैं कि डाबर लाल तेल की मसाज बच्चे को कितने महीने से स्टार्ट करनी है। तो मैंने बड़ी वाली बेटी को लगाया था तो उसको एलर्जी हो गई थी, दाने वगैरह हो गए थे, इसलिए मैंने उसको तो डाबर लाल तेल की मालिश फिर नहीं की, स्किप कर दिया इस ऑयल को। लेकिन छोटी वाली बेटी को सूट किया था तो मैंने उसको फर्स्ट मंथ से ही ये तेल की मालिश करना स्टार्ट कर दिया था। तो जो मेरा एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से आप डाबर लाल तेल की मालिश बच्चे को पहले महीने से ही स्टार्ट कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होता है कि डाबर लाल तेल की मालिश कब तक करनी चाहिए। तो किसी भी ऑयल की मालिश हो, जब बच्चे की मसाज करते हैं तो लगभग दो साल तक तो आपको बच्चे की मसाज करनी ही करनी है, क्योंकि दो साल तक बच्चों को, बच्चों की ग्रोथ जो होती है वो बहुत तेज़ी से होती है और हर चीज़ें डेवलप हो रही होती हैं, चाहे वो बोन हो बच्चे की, चाहे मांसपेशियाँ हों। तो बच्चे की इस टाइम ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है, इसलिए बच्चे को हर चीज़ की ज़रूरत भी बहुत ज़्यादा पड़ती है। तो मसाज जितना आप करेंगी उतना ही बच्चे की ग्रोथ के लिए अच्छा रहेगा, बच्चे की हड्डियों के लिए अच्छा रहेगा। तो इसलिए आप दो साल तक तो डाबर लाल तेल की मसाज ज़रूर करें, या आप जिस भी ऑयल की मसाज करती हैं तो दो साल तक तो आप करें ज़रूर। और दो साल के बाद अगर आप आगे भी कंटिन्यू रखना चाहती हैं बच्चे की मसाज, चाहे वो जिस ऑयल से हो, डाबर लाल तेल से ही आप कर रही हूँ, तो आप उससे भी दो साल से आगे भी आप रख सकती हैं जारी। और अगर आप चाहें तो रेगुलर करें, अगर आप चाहें तो गैप कर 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 करें, लेकिन दो साल तक तो आपको करना ही करना है। और कई सारे लोगों ने मुझसे ये भी पूछा है कि मैम डाबर लाल तेल क्या बच्चों के सिर में लगा सकते हैं? तो बच्चों के सिर में तो ये तेल नहीं लगाना चाहिए क्योंकि काफ़ी गर्म होता है, और मैंने भी अपने बच्चों के सिर में तो ये तेल कभी नहीं लगाया है। इसलिए मेरा जो सजेशन है यही है कि आप बच्चों की मसाज कर सकती हैं पूरी बॉडी में डाबर लाल तेल से, लेकिन बच्चों के फेस पे और बच्चों के सिर में डाबर लाल तेल की मसाज ना करें। बच्चे के फेस के लिए आप आलमंड ऑयल या कोकोनट ऑयल इस तरह का कोई भी ऑयल चूज़ कर सकती हैं। बच्चे के फेस पे डाबर लाल तेल की मसाज ना करें और सिर पे भी इसकी मसाज ना करें। और बाकी डाबर लाल तेल की मसाज आप कर सकती हैं, एक दिन में आप दो बार भी कर सकती हैं, बच्चे को फ़ायदा करेगा। सर्दियों के मौसम में आप आराम से करिए। और वैसे डाबर लाल तेल के फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, इसमें बहुत सारी ऐसी जड़ी बूटियाँ होती हैं जो बच्चों की हड्डियों के लिए, उसके मांसपेशियों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक भी करें और इसको शेयर भी करें।